हेलो एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ जो सिलेबस में रिडक्शन हुआ है। तो देखिए ये सबके लिए एक Opportunity है, क्योंकि मैं अगर सिलेबस के रिडक्शन की बात करूँ तो मैं आपको बताता हूँ, जैसे एटॉमिक स्ट्रक्चर से क्या रिड्यूस हुआ, discovery of electron, proton, neutron. Solid state से क्या हुआ, जो पीछे वाला रटने वाला पार्ट है, ऑक्साइड्स और ये सारी चीज़ें। उसी तरीके से आप मेटलर्जी में उसमें जाएंगे, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, तो क्या रिड्यूस हुआ है, रस्टिंग वाला पार्ट, सेल वाला पार्ट। अगर मेटलर्जी में आप जाएंगे तो पूरा मेटलर्जी उड़ा दिया। तो मैं बताना क्या चाहता हूँ, दो तरीके के बच्चे होते हैं, एक वो जो बोलेंगे सर मेरा कुछ भी नहीं हुआ, एक वो जो कहते हैं सर मेरी बहुत अच्छी तैयारी, मैं रट नहीं पा रहा। लेकिन अच्छी बात अब ये हो गई कि रटने वाला पार्ट खत्म और लॉजिकल वाले पार्ट में उन्होंने बहुत ही कम चेंजेस किए। तो मुझे लगता है जिन बच्चों ने पिछले दो साल बहुत अच्छे से मेहनत की है, जिन्होंने अभी कुछ भी नहीं किया, लॉजिकल माइंड है, वो दोनों ही बच्चे बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ओवरऑल कट ऑफ अप होगी, तो पूरी ताकत लगा दीजिएगा इस, लेट्स क्रैक इट।